बिहार बोर्ड के सभी छात्र एवं छात्राओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, अगर आप इस बार यानी सत्र दो हज़ार इक्कीस तेईस के लिए अपना एडमिशन इंटरमीडिएट में करवाना चाहते हो तो बिहार बोर्ड के द्वारा जो है डेट जारी कर दी गई है और इस डेट के भीतर जो है आपको अपना ऑनलाइन एडमिशन ले लेना है। आज की इस वीडियो में हम आपको डेट की जानकारी देंगे, साथ ही साथ क्या कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं जिसे आपको फॉलो करना है और आप जो है O F S S portal पर कैसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं इसकी भी जानकारी देंगे। और तो और हम आपको ये भी बताएंगे कि कितना आपको फीस देना होगा और कैसे आपको ऑनलाइन रजिस्टर्ड करनी होगी। तो सबसे पहले आपको आना है गूगल पे और गूगल पर आने के बाद आपको सर्च करनी है सरकारी योजना। कुछ इस प्रकार से आपको सर्च करनी है। जैसे ही आप सरकारी योजना सर्च करते हो आपके सामने बहुत सारे रिजल्ट देखने को आ जाएंगे। आपके सामने ये जो वेबसाइट है खुल जाएगा, सरकारी योजना डॉट कॉम, इसे आप ओपन कर लीजिएगा। जैसे ही आप इसे ओपन करिएगा आपके सामने ये वेबसाइट खुलकर आ जाएगी, जैसा इंटरफेस आपके सामने दिख रहा है। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट में ही O F S S Bihar intermediate admission का ये पोस्ट दिख जाएगा। अगर आप कुछ दिनों बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो हो सकता है ये पोस्ट आपको ना मिले, तो सर्च बॉक्स में आपको O F S S लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप O F S S लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने ये रिजल्ट आ जाएगा, O F S S Bihar inter eleventh admission online form दो हज़ार इक्कीस एडमिशन दो हज़ार इक्कीस। तो ये जो है आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पर बताया गया है। साथ ही साथ बिहार बोर्ड के द्वारा जो आज गाइडलाइन जारी की गई है आज की डेट में, उसकी भी जानकारी आपको दी गई है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना इंटरमीडिएट एडमिशन सत्र दो हज़ार इक्कीस तेईस के लिए आवश्यक निर्देश। तो यहाँ पर जो है बिहार सरकार के द्वारा ये ऑफिशियल गाइडलाइन जारी की गई है, इसे आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। साथ ही साथ इसे डाउनलोड करने का भी लिंक आपको यहाँ पर दिया गया है, इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके ऊपर हम आएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको जो है डेट वगैरह की जानकारी दे देते हैं। तो डेट जो है आपका सोलह छः दो हज़ार इक्कीस से अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस तक का रहेगा, यानी इस पीरियड के बीच जो है आपको इंटरमीडिएट एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर देनी है। ऑफिशियल वेबसाइट जो है यहाँ पर है, इस वेबसाइट पर जाकर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। डेट आपका सोलह के बाद आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ क्या कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको रख लेने हैं उसके बारे में आप देख लीजिए। तो यहाँ पर आपको जो है अपना marksheet, matric roll number, roll code, आपका पूरा नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और हाल ही में आपकी कोई पासपोर्ट साइज फोटो खींची गई है तो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो आपको रख लेनी है। तो इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप तैयार रखेंगे। तैयार रखने के बाद आप जो है आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो है ये वीडियो दिया गया है, इस वीडियो को देखकर आप ऑनलाइन पोर्टल पर कैसे रजिस्टर कर सकते हैं उसका प्रोसेस जान सकते हैं। ये जो है दो हज़ार बीस बाईस का है, लेकिन सेम प्रोसेस जो है दो हज़ार इक्कीस तेईस में भी रहेगी। प्रोसेस थोड़ा भी चेंज नहीं किया गया है, ठीक है। तो सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जो है O F S S portal पर जाना है और पोर्टल पर जाने के बाद आपको जो है यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करनी है और इसके बाद आपके सामने ये वाला जो लिंक है ये आपका सोलह तारीख से लाइव हो जाएगा। अभी मैं इस पर क्लिक करूंगा तो एरर दे देगा क्योंकि ये अभी फाउंड नहीं है, लेकिन सोलह तारीख के बाद ये फाउंड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद आपके सामने इस पर क्लिक करनी होगी। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट करोगे, करने के बाद आपके सामने ये आवेदन फॉर्म खुलेगा। इसको आपको फिल करनी होगी, सारी जानकारी आपको डाल दर्ज करनी होगी, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप ऑनलाइन रजिस्टर्ड करने से पहले जो है ना इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर थोड़ा प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। मैं इसका जो है पाउज कर देता हूँ, म्यूट कर देता हूँ। और यहाँ पर जो मैंने रजिस्ट्रेशन कर रखा था उसकी जानकारी मैंने आपको बताई थी और ऑफिशियल जानकारी जो है मैंने आपको दे रखी थी, वीडियोस वगैरह मैंने आपको दे रखा था, तो उसको देखकर आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और पूरी तरह से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप बहुत ही आसानी से एडमिशन कर सकते हैं, ठीक है। तो सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, सारे वीडियोज़ आपको यहाँ पर दिए गए हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस भी बताया गया है। अगर प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस आपको बताए गए हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आपको फॉर्म फिल करनी है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, जिसको आप देखकर सारा प्रोसेस जान सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको टोटल का टोटल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अब आते हैं क्या कुछ जो आज का अपडेट आया है उसमें दिया गया है। तो इसको थोड़ा मैं जो है ओपन कर लेता हूँ इस इमेज को और इसको मैं जूम करके आप लोगों को जो है पूरी तरह से समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना सत्र दो हज़ार इक्कीस तेईस के लिए इंटरमीडिएट कक्षा में राज्य के उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा प्रदान करने वाली मान्यता प्राप्त सभी सरकारी, गैर सरकारी उच्च माध्यमिक विद्यालय, इंटर महाविद्यालय, गैर सरकारी डिग्री महाविद्यालय, अंगीभूत डिग्री महाविद्यालय के ऑनलाइन नामांकन हेतु विद्यार्थी के लिए आवश्यक सूचना। विद्यार्थियों से अनुरोध है कि आवेदन करने से पूर्व इस विज्ञापित को पूरा पढ़ें तथा O F S S website से कॉमन प्रोस्टिट्यूट्स डाउनलोड कर उसे पूरा पढ़ें और उसके बाद ही ऑनलाइन आवेदन करें। आवेदन करने में किसी प्रकार की त्रुटि के लिए विद्यार्थी स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो यहाँ पर बिहार बोर्ड साफ साफ बता रहा है कि भाई अगर कोई गलती करोगे तो उसके लिए जिम्मेदार खुद होगे, बिहार बोर्ड इसकी जिम्मेदारी नहीं लेता है। तो इसको आप जो है पूरी तरह से पढ़ लीजिएगा, पूरा जो है समझ लीजिएगा। डाउनलोड तो आपको सरकारी योजना डॉट कॉम से करना है, मैंने बता ही दिया है। यहाँ पर अगर इस इमेज का क्वालिटी नहीं आता है तो पी डी एफ को भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, सेव करके आप जो है इसे पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको पूरा प्रोसेस बताया गया कैसे रजिस्टर्ड करनी है और आवेदन शुल्क जो है तीन सौ रुपये आपको लगेंगे, उसके भी बारे में जानकारी दी गई है। तो दोस्तों सोलह को लाइव हो जाएगा, उससे पहले आप सारा जो है टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ कर रख लीजिए, सारी जानकारी आप जो है पढ़ कर रख लीजिए और जो कॉमन प्रोस्टिट्यूट्स वाला फॉर्म है उसे डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आप आसानी से जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर सकें और आप जो है आसानी से अपना काम कर सकें। यहाँ पर जो है प्रोस्टिट्यूट्स डाउनलोड करने के लिए भी लिंक आपको दिया गया है, जिसको आप ईजी वे में देख सकते हैं। O F S S Bihar का जो है ऑफिशियल ये है और यहाँ पर आप जो है इसको पूरा पढ़ सकते हैं। इसी को बिहार बोर्ड कह रहा है कि पूरा पढ़ लेने के लिए, यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि तीन सौ रुपये आपको लगेगा और क्या कुछ आपको टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो करने हैं, कैसे आपको रजिस्टर्ड करना है, वो सब आपको यहाँ पर बताया गया है, जिसको आपको फॉलो कर लेना है। तो यहाँ पर सारी जानकारी आप देख सकते हैं जो मैंने आपको डिटेल में बता दी। उम्मीद है आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आएगा होगा। साथ ही साथ फ्रेंड्स, अगर सोलह को जो है ये लाइव हो जाती है तो मैं कोशिश करूँगा एक का रजिस्टर्ड कर दूँ। ऐसे में आप जो है इस सरकारी योजना डॉट कॉम पर जो ग्रुप वगैरह दिया गया है, या यहाँ पर जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको जो है फर्स्ट टाइम जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको जो है एक अलाउ करने का मिलेगा, ठीक है। इस अलाउ वाले बटन पर क्लिक करके आप जो है अलाउ कर देना, ताकि जैसे ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा इसका नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को भेज सकूं और वो नोटिफिकेशन आप लोगों को डायरेक्ट मोबाइल में या फिर कंप्यूटर पर मिल जाए, ताकि आप फटाक से जाकर रजिस्टर कर देना पूरे प्रोसेस के साथ, पूरे प्रूफ के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।